हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं VISAGAR SHARE के बारे। इसका पूरा नाम है VISAGAR FINANCIAL SERVICES LIMITED। आज हम लोग चार्ट रीडिंग करके जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। हम लोग थ्री आवर के चार्ट से लेके मंथली चार्ट तक एनालाइज करके जानने वाले हैं इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। ये एक मल्टीबैगर स्टॉक है फ्रेंड। ये एक साल में हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट दे चुका है। आपको मैं लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, आप लोग एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो इस शेयर का जो फर्स्ट टारगेट होगा थ्री आवर के चार्ट पैटर्न पे वो होगा दस रुपये अस्सी पैसे का। सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा बारह रुपये का और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा तेरह रुपये तीस पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा नौ रुपये पैंतीस पैसा का। सेकंड स्टॉप लॉस होगा आठ रुपये पचासी पैसा का, आठ रुपये पचासी पैसा का। और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा सात रुपये सात रुपये पचासी पैसा का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। देख सकते हैं आप लोग, ये एक रुपये पे था, ठीक है, ग्यारहवा महीना पे। इसने एक महीना में कितना का रिटर्न दे दिया आप लोग देख सकते हैं कि ये कैसे डेढ़ रुपया का शेयर नौ रुपये पे चला गया। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अब हम लोग डे कैंडल पे इसका एनालाइज करेंगे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा दस रुपये बीस पैसे का। सेकंड जो इसका टारगेट होगा वो होगा बारह रुपये का और थर्ड जो इसका टारगेट होगा वो होगा चौदह रुपये का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा आठ रुपये पचासी पैसा का। सेकंड इसका स्टॉप लॉस होगा छः रुपये पचपन पैसा का और थर्ड इसका स्टॉप लॉस होगा चार रुपये पचहत्तर पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ वीक से नौ वीक से फिर से गिनते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस वीक से रेगुलर ये हाई मार रहा है यहाँ से ग्यारहवा महीना एक तारीख से। अभी हम लोग जानेंगे ये क्यों हाई मार रहा है, इस पर कोई न्यूज़ है या या ब्रेकआउट पे। ये यहाँ पे ब्रेकआउट था इसका एक रुपये अस्सी पैसा पे, मतलब दो रुपये तक में इसमें पोजीशन बनाया जा सकता था, दो रुपये बीस पैसा से मस्त। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम लोग वीकली कैंडल पे इसका टारगेट देखते हैं। वीकली कैंडल पे जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा दस रुपये पंचानवे पैसा का।
सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा तेरह रुपये पचास पैसे का। और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा आठ रुपये चालीस पैसा का, सेकंड इसका स्टॉप लॉस होगा पाँच रुपये अस्सी पैसा का और थर्ड इसका जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा तीन रुपये बीस पैसा का, तीन रुपये बीस पैसा का। ठीक है फ्रेंड, और वीकली और मंथली कैंडल पे फ्रेंड टारगेट जो है वो सेम है, तो इसीलिए मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग खुद से इतना कर लेना। मैं अब सीधे टेक्निकल्स में आता हूँ और उसके बाद चलेंगे हम लोग फंडामेंटल्स में। तो टेक्निकली मैं दो, दो टेक्निकल इंडिकेटर यूज़ करना चाहूँगा, जैसे आरएसआई। बाकी लोग क्या यूज़ करते हैं, बहुत कुछ यूज़ करते हैं, मैं आरएसआई और एमएसीडी ही यूज़ करता हूँ। तो देखिए आरएसआई जो है वीकली कैंडल पे ओवरबॉट जोन पे है, मतलब 95 पे चला जा चुका है, ये 80 के पार है। और मंथली पे देखें तो मंथली पे 93 पे है ये, ठीक है। और अब हम लोग डे कैंडल पे देखें तो डे कैंडल पे 99 पे चला गया है ये, ठीक है फ्रेंड। जब ये गिरना स्टार्ट करेगा तो पता नहीं। तो आप लोग इसे लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि आरएसआई जब यहाँ से टूटेगा तो इतना तक ही टूटना चाहिए, उसके बाद फिर ये अब डायरेक्ट तो नहीं आएगा, और हो सकता है ये इसके बाद और भी चला जाए, आ, जैसे सीजी पावर, आपका बीसीजी, ये सब भाग गया, टीटीएमएल वैसे ही। तो अब हम लोग इसका फंडामेंटल्स देखेंगे कि क्या रिटर्न्स देता है ये। तो देखिए आप लोग खुद देख सकते हैं, वन ईयर में 1236% का पॉजिटिव रिटर्न है, एक मंथ में 185% का पॉजिटिव रिटर्न है। तो आपके लिए ये धमाकेदार मल्टीबैगर स्टॉक मैं खोज के लाया हूँ। बावन वीक की हाई की बात करें तो नौ रुपये बाईस पैसा, ये कल का दिखा रहा था, आज का तो अलग ही है, नौ रुपये अड़सठ पैसा। देखिए आज ये बावन वीक का हाई को ब्रेक किया है, तोड़ा है, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग देखते हैं इसकी मार्केट कैप की बात करें तो ये एक पेनी स्टॉक है, उनतीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है। शेयर होल्डर सिर्फ एट आठ हज़ार इसके शेयर होल्डर्स हैं। और वन मंथ पहले जो ये भागना स्टार्ट किया था, इस पर एक मंथ दो मंथ पहले देखिए देख सकते हैं न्यूज़ था, न्यूज़ के कारण भागा था, ठीक है फ्रेंड। तो आशा करता हूँ फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।